हालो और वेल्कम फ्रेंड्स आये देखते हैं कि जावा स्क्रिप्ट में हम प्रोग्राम कैसे लिख सकते हैं यह पहली वीडियो है जावा स्क्रिप्ट शुरुवात करने की तो उमीद है कि यह वीडियो आपको अच्छी लगेगी यहां पर मैं लिखता हूँ टॉक टाइप और इसमें मैं लिखता हूँ माइफ फर्स्ट जावा स्क्रिप्ट अब प्रोग्राम है ठीक है यह लिख दिया मने और इसको यहां से करेंगे क्लोज एच्वन को एच्वन को क्लोज करने के बाद अब यहां पे हम चाहे तो परग्राफ टेग लगा सकते हैं यहां पे स्क्र rinerant.write यह जैवा स्क्रिप्ट से related है ठीक है यहां पर ब्रैकेट में वह चीजे देनी ही जिनको हमें एड करना जैसे स्कूछ किचे मुझे 10 एड करना है ठीक है गिन Griff 7 add करना है तो ये दोनों हमने दे दिये और इसको करेंगे close यहां से इसको terminate करेंगे और terminate करने के बाद जब नीचे आएंगे तो यहां पर script tag को close कर देंगे यहां से script tag मैं close कर रहा हूँ आप जैसा कि देख सकते हैं और script tag को close करने के बाद body और stml भी हम close कर देते हैं body close की हमने और then stml को close कर दिया ठीक है यहां पर stml आ गया तो यह हमने लिख दिया और यहां से अब हम इसको करेंगे save तो चलिए save कर लेते हैं first के नाम से मैं इसे save करता हूँ first.html ठीक है इस तरह से हम embed करा सकते हैं जावा स्क्रेप्ट को stml के अंदर ओके चलिए अब इसको प्रोग्राम को हमको run करके देखना है कि यह कैसा चल रहा है यहां से open करता हूँ मैं browser के उपर तो यहां पर देखिए दोनों का addition होकर के आ रहा है आप जैसा कि देख सकते हैं program में यह हमारा program है इसमें मैंने दो number add करने के लिए दिया है ठीक है 10 और 7 तो यहां पर 10 और 7 को यह add करके दे रहा है उमीद करता हूँ यह पहली वीडियो आपको जरूर अच्छे लगेगी इससे related और भी वीडियो मैं बनाता रहूँगा आगे चल करके हम user से input कराना सिखेंगे कि कैसे हम user से input कराएंगे और फिर आगे चल करके जैसा कि viewer ने हमसे request करी है कि calculator कैसे बनाते हैं तो calculator के उपर भी हम काम भरेंगे Thank you for watching this video